Draw the electron dot structure of ethanoic acid. Ethanoic acid का हमें क्या करना है, electron dot structure ड्रा करना है। तो सबसे पहले हमें इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए। इसका फॉर्मूला होता है ch3cooh, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ कार्बन कितना है, 1 एंड 1, टोटल 2 है, जिसके लिए word root होता है एथ। सिंगल बॉन्ड होगा तो हम लोग लिखेंगे N and C double O H group carboxylic acid functional group present होता है, इसलिए हम क्या ऐड करते हैं, ओइक एसिड। तो इसका नाम होता है, ये iupac नाम है क्या, ethanoic acid. इसका कॉमन नेम क्या होता है, इसका कॉमन नेम होता है एसिटिक एसिड। क्या होता है, एसिटिक एसिड इसका कॉमन नेम होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब हम इसका स्ट्रक्चर पूरा ओपन करके बनाते हैं, ठीक है। कैसे बनेगा, ये है कार्बन, तो हमने लिखा कार्बन, इसके साथ कितने हाइड्रोजन के एटम्स हैं, 3, तो ये हो गया 1 2 एंड 3, ऑल राइट। देन यहाँ पे क्या है, अगेन कार्बन है एंड यहाँ पे दो दो ऑक्सीजन है। एक ऑक्सीजन कार्बन के साथ डबल बॉन्ड बनाएगा एंड एक ऑक्सीजन कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाएगा एंड ये जो हाइड्रोजन है ये ऑक्सीजन के साथ बनाएगा सिंगल बॉन्ड। ये इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है, किसका, ethanoic acid का। अब देखिए, अब हमें valence electron पता होना चाहिए किसका, कार्बन का, हाइड्रोजन का एंड ऑक्सीजन का। कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है 6, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है 1 एंड ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे, कार्बन का क्या बनेगा 2,4, हाइड्रोजन का 1 ही रहेगा, एक ही इलेक्ट्रॉन है इसके पास। ऑक्सीजन का क्या बनेगा 2,6। तो ये जो लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हैं, लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन इसमें कितना है, 4 है, इसमें 1 है, ठीक है, इसमें कितना है 6। तो इसी को हम बोलेंगे इसके valence electron. कार्बन के पास 4 valence electron होते हैं, इसलिए कार्बन हमेशा 4 बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। देखिए 1 2 3 4। ऑक्सीजन के पास कितने valence electron होते हैं, 6 होते हैं। ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए 2 बॉन्ड बनाता है एंड हाइड्रोजन हमेशा हमेशा एक ही बॉन्ड बनाता है, हमेशा सिंगल बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। तो चलिए electron dot structure ड्रा करते हैं। ये हमारा फर्स्ट कार्बन एटम, तो यहाँ पे हमने लिखा first carbon atom. Then again हमारा एक कार्बन है तो हमने यहाँ पे फिर से कार्बन लिखा। फिर क्या है, ऑक्सीजन, तो हमने लिखा ऑक्सीजन एंड अगेन यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन का एटम है। ऑल राइट, इस कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है, 3 हाइड्रोजन है, तो ये हो गया first hydrogen atom, second hydrogen atom and third hydrogen atom. यहाँ पे हमारा क्या है, ऑक्सीजन है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, ऑक्सीजन लिखेंगे। अब यहाँ पे किसका यूज होने वाला है, यहाँ पे यूज होगा हमारा valence electron का, ठीक है। तो सबसे पहले कार्बन के पास कितने valence electron है, 4, और इसको हम दिखाएंगे क्रॉस से, तो ये हो गया 1 2 3 एंड 4, ठीक है। इस कार्बन के valence electron को हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है। अब इस कार्बन पे आते हैं, तो ये हो गया इसका 1 2 एंड 3। यहाँ पे दो दो valence electron हम लिखे हैं क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होने वाला है एंड यहाँ पे हो गया 4, ठीक है। अब हम किसके, ऑक्सीजन के valence electron को लिखते हैं, कितना है, 6, तो इसके valence electron को लिखेंगे हम, इसको भी क्रॉस से लिखते हैं 1 2 3 4 5 एंड 6। ऑल राइट, इसके valence electron को भी हम क्रॉस से लिखेंगे 1 2 Three four five and six. All right, आप क्रॉस या डॉट जिसकी इच्छा हो उससे लिख सकते हैं। अब हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है? हाइड्रोजन के पास ओनली वन इलेक्ट्रॉन है, इसको हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं डॉट से। इसका वन इलेक्ट्रॉन है, इसका वन इलेक्ट्रॉन, इसका भी हो गया ये वन इलेक्ट्रॉन एंड इस हाइड्रोजन का ये हो गया वन इलेक्ट्रॉन। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, जो कार्बन है इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, इसको आपको कंप्लीट करना है एट इलेक्ट्रॉन, मतलब इसका ऑक्टेट कंप्लीट करना है। हाइड्रोजन को कंप्लीट करना है टू इलेक्ट्रॉन एंड ऑक्सीजन का भी कितना इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करना है, आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करना है। इन दोनों का ऑक्टेट कंप्लीट करना है एंड इसका ड्यूप्लेट कंप्लीट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट करते हैं। अगर इस हाइड्रोजन की बात करें, देखिए इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, one and one, two electron हो गया, ड्यूप्लेट कंप्लीट। इस हाइड्रोजन का भी क्या हो गया, ड्यूप्लेट कंप्लीट हो गया, टू इलेक्ट्रॉन हो गया। इस हाइड्रोजन का भी ड्यूप्लेट कंप्लीट हो गया, टू इलेक्ट्रॉन हो गया। ठीक है, एंड इस हाइड्रोजन का भी ड्यूप्लेट कंप्लीट हो गया और इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, टू इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, अब हम ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं। सिक्स इलेक्ट्रॉन है, कितना चाहिए, एट। इस ऑक्सीजन की बात करें तो देखिए one two three four five six seven eight, ये जो दोनों क्रॉस वाले इलेक्ट्रॉन है किसके हैं, कार्बन के। कार्बन के साथ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेता है। यहाँ पे दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होता है, इसलिए यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, तो इसका भी आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गया, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट। इस ऑक्सीजन का देखें तो इसका कैसे बनेगा, इस ऑक्सीजन का बनेगा कुछ ऐसे, one two three four five six seven and ये कार्बन का हो गया, टोटल कितने हो गए, एट इलेक्ट्रॉन हो गए इसके पास भी। अब हम कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं। इस कार्बन का देखें तो इसके कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, सर्कल थोड़ा अच्छे से आप बना लीजिएगा। कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, one two three four five six seven eight. इस कार्बन के पास भी एट इलेक्ट्रॉन हो गए, इसका भी ऑक्टेट हो गया कंप्लीट। इस कार्बन की बात करें तो इसका कैसे बनेगा, इसके पास भी हो गए एट इलेक्ट्रॉन। कैसे, one two three four five six seven eight, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। तो दोनों कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया एंड हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट हो गया। So this is the Lewis dot structure और electron dot structure of ethanoic acid.